एक सवाल उठता है कि भोजपुरी में अक्सर पाया जाता है जो भी एक्टर अभी बन चुके हैं, इनफैक्ट बिहार के सुपरस्टार कहे जाते हैं, तो जब वो एक्टर बन जाते हैं उनको फिल्में मिलने लगती है तो भोजपुरी में एल्बम करके और
पवन का अपना एक संस्कार है जो उसके फैमिली से पवन को मिला है। अब अगर अपने संस्कारों को जो, जो भी वो प्रेजेंट कर रहे हैं, मेरे ख्याल से वही उनका संस्कार होगा। तो अगर उन्होंने गलत किया है तो उनको सुधरना चाहिए।
और हमारे गाने हर महीने में यूट्यूब पे ट्रेंडिंग वन में रहता है और इस बात का ढिंढोरा पीटते हुए सो कॉल्ड स्टार नजर आते हैं, तो फिर हमारे गाने अवार्ड लेके
ये ढोंगी यूट्यूबर जो है ना, यही लोग पैदा करते हैं कि आपके पास चार चमचे हैं तो एक को कहा जाएगा कि आप आठ दस यूट्यूब बना लो। आपने देखा होगा उनको बात करने की तमीज़ तक नहीं होती है। जो भी अगर किसी को नाराज़गी है तो मुझसे दूर, मुझसे नाराज़गी निपटाइए, फिल्मों से मत टकराइए, फिल्म से फिल्म टकराइए। या यूँ कह लीजिए, पास आपके दुनिया का हर सितारा हो, दूर आपसे गम का किनारा हो, जब भी कभी आपकी पलक झपके सामने वही हो जो दुनिया में आपको सबसे प्यारा हो।
नमस्कार, प्रणाम। Live long news में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ khushbu Roy. एक बार फिर से हमारे साथ जुड़ रहे हैं भोजपुरी के जाने माने अभिनेता manoj r pandey जी। पिछली बार हमने इनसे बातचीत की थी, लेकिन हमारी बातचीत लाइव हुई थी जो फेसबुक लाइव के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचा था। लेकिन इस बार हमें समय मिला और इस बार हमें मौका भी मिला manoj r pandey जी से सामने से बात करने की। और चलिए आज बहुत सारी बातें करेंगे। इससे पहले मैं स्वागत करना चाहूंगी। सर कैसे हैं आप?
मैं बहुत अच्छा हूँ, thank you so much. और लाइव लॉन्ग से आप लोग आए हैं और पहले भी आप लोगों से बात हुई तो अच्छा लगा। और फ़िलहाल उस वक्त तो ऑनलाइन बात हुई थी, अभी आप फ़िलहाल सामने हैं तो काफ़ी अच्छा लगा।
चलिए मैं बता दूं कि भोजपुरी में ये एक ऐसे एक्टर हैं जो एक्टर हैं, सिंगर नहीं हैं। ऐसा मैं इसलिए कह रही हूं कि भोजपुरी में मैक्सिमम आपको देखने को मिलेंगे कि एक ही लोग सब कुछ होते हैं, यानी कि जो एक्टर होते हैं वो सिंगर भी होते हैं, कभी-कभी वो डायरेक्टर भी बन जाते हैं, पता नहीं आगे चल के प्रोड्यूसर भी बन जाएंगे, व्हाटएवर। लेकिन ये पहले ऐसे ऐसे इंसान हैं, मतलब पहले ऐसे कलाकार हैं जो भोजपुरी में अपनी एक्टिंग की वजह से जाने जाते हैं। एक सवाल उठता है कि भोजपुरी में अक्सर पाया जाता है जो भी एक्टर अभी बन चुके हैं, इनफैक्ट बिहार के सुपरस्टार कहे जाते हैं, तो जब वो एक्टर बन जाते हैं उनको फिल्में मिलने लगती है तो भोजपुरी में एल्बम करके और एल्बम में भी भद्दे गाने गाकर क्या साबित करना चाहते हैं?
वो साबित हुआ, जिसके अंदर जो होगा वही ना करेगा, उससे ज़्यादा थोड़े करेगा।
हाल ही में पवन सिंह की जितनी गंदी गा, गंदा गाना आया, शायद मैं अपने जवान से आपके सामने में मैं उसको बोल भी नहीं सकती हूँ। उस तरीके के गाने गाकर भोजपुरी की को धूमिल करना, भोजपुरी को मिट्टी में मिलाने का अधिकार किसने दिया?
नहीं, अगर ऐसा किया है पवन ने तो बहुत गलत किया है। और मुझे नहीं पता क्या है, अगर आप बताएं तो मैं कुछ बोल सकता
नहीं, इस तरीके का गाना होली में उन्होंने लाया है, हमें नहीं लगता कि बिहार की संस्कृति वो है जो उन्होंने रिप्रेजेंट किया।
हूँ। क्या मतलब जैसे?
बहुत ही भद्दा गाना, अश्लील से भरा हुआ गाना गाया, उसमें बहुत गंदे गंदे शब्दों का इस्तेमाल किया है और साली जीजे के रिश्ते को, और सबसे बड़ी बात भाभी जो कि माँ के समान माना जाता है हमारे बिहार यूपी में, उनके रिश्ते को तार तार किया उन्होंने। ये कहाँ तक?
देखो मैंने मुझे इसके बारे में पता नहीं है, पर अगर पवन पहली बात तो ऐसा करता नहीं है, पर पवन ने अगर ऐसा किया है तो पवन के घर में भी भाभी है। अगर पवन ने भाभी के रिश्ते को तार तार किया है तो पवन के घर में भाभी है, तो पवन को तो पहले ही सोच लेना चाहिए। पवन का अपना एक संस्कार है जो उसके फैमिली से पवन को मिला है। अब अगर अपने संस्कारों को जो, जो भी वो प्रेजेंट कर रहे हैं, मेरे ख्याल से वही उनका संस्कार होगा। तो अगर उन्होंने गलत किया है तो उनको सुधरना चाहिए।
एक सवाल पिछली बार भी हम आपसे हमारा था और इस बार भी हमारा आपसे होगा। सबसे ज्यादा ऑडियंस भोजपुरी का 40 करोड़, अभी 30 से 40 करोड़ ऑडियंस भोजपुरी का है। साउथ का कम है, बॉलीवुड का भी उससे कम है, जितना भी स्टेट लेवल पे फिल्में बनती है सबका कम है, सबसे ज्यादा भोजपुरी का, फिर भी हमारी भोजपुरी सबसे पीछे क्यों है?
अपनी गलतियों के चलते। आप मार्केट में सामान खरीदने जाती हैं तो खराब सामान खरीदती हैं, तो यहाँ भी जब तक खराब प्रेजेंट करते रहेंगे कोई नहीं खरीदेगा, जब अच्छा प्रेजेंट करेंगे सब खरीदेंगे।
तो जब अच्छा प्रेजेंट नहीं कर सकते हैं तो फिर खराब रिप्रेजेंट करने का अधिकार किसने दिया है?
देखो एक लॉ है, कानून है कि अगर आप गंदी चीज़ें प्रेजेंट करते हैं तो दर्शकों को भी चाहिए कि वो जाकर कंप्लेंट कर दें, एफआईआर दर्ज करवा दें, ठीक है। अभी हाल ही में आप देख रहे हो manishkashyap का भी, ठीक है, एक रिपोर्टर है, अच्छा यूट्यूबर है, अच्छी रिपोर्टिंग करता है, जहाँ तक कुछ कहीं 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 मैंने भी देखा है बहुत अच्छा करता है। तो उस बंदे को लेकर जब उसके ऊपर केस हो सकता है तो जो गलत पे गलत किए जा रहे हैं उनके ऊपर केस क्यों नहीं होगा?
भोजपुरी में बहुत बड़ी राजनीति होती है। पाया जाता है कि जितनी भी इंडस्ट्री है उसमें हजारों की संख्या में हीरो हैं और आए दिन लाखों की संख्या में मूवीज बनते हैं, और जब जहां लाखों की संख्या में मूवीज बनेंगे, सिंपल सी बात है बहुत सारे मूवी हिट होंगे और उसका नाम सारे जगहों पे जाएगा। हाल ही में देख लीजिए ना, ये ट्रिपल आर का जो गाना है वो अवार्ड लेके आया है, साउथ की मूवी है, और हमारी भोजपुरी की हजार गाना है जो 300 मिलियन, 400 मिलियन, 500 मिलियन जा चुका है, 1 बिलियन भी पहुंचने वाले हैं कुछ गाने। और ट्रिपल आर का जो वो गाना है नाचो रे नाचो, मात्र 150 से 160 मिलियन गया है और वो अवार्ड लेके आ गया। और हमारे गाने हर महीने में यूट्यूब पे ट्रेंडिंग वन में रहता है और इस बात का ढिंढोरा पीटते हुए सो कॉल्ड स्टार नजर आते हैं, तो फिर हमारे गाने अवार्ड लेके क्यों नहीं आते?
जीएसएमपीएल लेकर आया है आपके लिए रोजगार का सुनहरा मौका, उस जिसके लिए एमएसएमई के तहत सरकार दे रही है आपको सब्सिडी और लोन भी। जीएसएमपीएल के माध्यम से फ्लाई एश ब्रिक्स बनाने की छोटी या बड़ी मशीन लाएं और लगाएं खुद का उद्योग, पुरुष और महिला दोनों के लिए। जी हाँ, तो अब देर किस बात की, उठाइए अपना फोन और शुरू करिए आपका अपना रोजगार, वो भी आपके अपने शहर में। अधिक जानकारी के लिए और मुफ्त ट्रेनिंग के लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करें।
नेशनल मीडिया पे चलते हैं, ये इतने व्यूज़ हो गए, कभी किसी पत्रकार को देखा आज तक में कभी चलते देखा नहीं देखा ना आपने, तो आपको उससे ही पता चल सकता है। और बता दें ये जितने भी यूट्यूब पे ये जो ढोंगी लोग बैठे हैं, खास करके उन ढोंगी यूट्यूबर्स के लिए मैं कहूँगा, कि ये ढोंगी यूट्यूबर जो है ना, यही लोग पैदा करते हैं कि आपके पास चार चमचे हैं तो एक को कहा जाएगा कि आप आठ दस यूट्यूब बना लो। आपने देखा होगा उनको बात करने की तमीज़ तक नहीं होती है और कुछ भी डाल देते हैं। वो तो यहाँ तक डाल देते हैं, प्रभास आज फ़ोन पे बात कर रहे थे, वो तो अक्षय कुमार आज ये कर रहे थे। तो ऐसे लोगों के लिए लोगों के लिए अगर कुछ कहूँगा ना तो उनके लिए बाइट बन जाएगा। तो मुझे लगता है ये इनके लिए कुछ ना ही कहो वही ठीक।
एक सवाल आखिरी करना चाहेंगे, हमारे बिहार में टैलेंट की कमी नहीं, ये चीज़ आप भी बखूबी सर जानते होंगे, क्योंकि जितने भी I S I P S होते हैं बिहार के होते हैं और बहुत सारे दिग्गज कलाकार बिहार से उभर कर, बिहार यूपी से उभर कर सामने आए। मनोज बाजपेयी को ले लीजिए, बहुत बॉलीवुड लेवल में भी बहुत सारे एक्टर वगैरह बिहार से आ चुके हैं। हाल ही में एक लड़का वायरल हुआ सिंगर जिसका नाम अमरजीत जयकर है, अभी वो इंडियन आइडल में भी गया और सोनू सूद और हिमेश रेशमिया के साथ उन्हें गाने भी मिले। उसका एक सवाल था, जब आज से एक दो दिन पहले हमने उसका इंटरव्यू किया था, उसका एक सवाल था कि हम हालांकि बिहार से हैं, वायरल भी बिहार में हुए, लेकिन बिहार के लोगों ने हमें अपॉर्चुनिटी नहीं दिया जबकि बॉलीवुड के लोगों ने दिया। कहीं ना कहीं उसके मन में ना मुझे बहुत सी बहुत ही निराशा दिखी कि जब बिहार से वायरल हुआ तो बिहार के लोगों ने उसे मौका क्यों नहीं दिया जबकि बॉलीवुड वालों ने दिया, तो वो आगे चल के बॉलीवुड वालों की तरफ ज्यादा झुकेगा या बिहार के लोगों की तरफ ज्यादा?
देखिए, इससे आप समझ गई ना कि जो चंद बुरे लोग हैं वो कभी नहीं चाहते हैं कि अच्छा अच्छा ही आगे बढ़े, ठीक है। अभी आप ही ने कहा ना, तो चंद जो बुरे लोग हैं वो कभी नहीं चाहते हैं अच्छाई आगे बढ़े, क्योंकि जब अच्छाई आगे बढ़ेगी तो ये दब जाएंगे, ठीक है। वो अगर आगे बढ़ने वाला भी होगा तो कहीं ना कहीं से उसको दबाया जाएगा। और अगर बिहार वालों से उस बच्चे को शिकायत है तो मैं भी कहूँगा, मैं भी उसको प्रमोट करता हूँ। वो लड़का वाकई में बहुत अच्छा गाता है। जितने भी मेरे भोजपुरी दर्शक हैं, जितने भी मेरे बिहार वासी हैं, यहाँ तक यूपी के वासी हैं, जो भी जहाँ भी मतलब मुंबई में या तमिलनाडु या जहाँ भी जितने भी हमारे भोजपुरी दर्शक हैं, इसको इस बच्चे को सपोर्ट करिए। अगर बच्चा अपने परिवार से सपोर्ट मांग रहा है तो बिल्कुल गुनाह नहीं कर रहा है। हर इंसान अपने परिवार से सपोर्ट मांगता है, उसने भी सपोर्ट मांगा है, मैं दोनों हाथ उठाकर उसको सपोर्ट करता हूँ।
आने वाली फिल्म बिहार में लगेगी या नहीं?
हाँ, पक्का लगेगी। इतना बता दूं, मैं ज़्यादा नहीं झेलता हूँ, फिर वो कोई भी हो, ये सब जानते हैं। तो जो भी अगर किसी को नाराज़गी है तो मुझसे दूर, मुझसे नाराज़गी निपटाइए, फिल्मों से मत टकराइए, फिल्म से फिल्म टकराइए। किसी की भी फिल्म हो उसको अच्छे से रिलीज़ होने दीजिए, रिलीज़ में मदद करिए। और इतना समझ लीजिए कि अगर आप कुछ भी करते हैं तो इन कानों तक चीज़ें आती हैं। मेरी हाइट है छः फीट डेढ़ इंच, समझदार इंसान हूँ मैं, पढ़ा लिखा हूँ, तो बिल्कुल अनाड़ी समझने की भूल मत करिए। मैं इसको, मेरा धम, मेरी धमकी नहीं है ये, ये मैं खाली प्रेम से कह रहा हूँ कि फिल्मों के साथ बदतमीजी मत करिएगा।
सर आप तो सिंगर तो है नहीं, एक्टर है। मैं चाहूँगी कोई भी एक प्यारा सा डायलॉग आप अपने मूवी का जाते जाते सुनाएं,
मूवी का क्या कहूँ, बस यही कहूँगा कि आप सब
कोई डायलॉग सर।
दोस्तन के दोस्त हैं, दुश्मन अल्लाह दादा, सबके दिल पे राज करीला, नाम बा हमारा राजा। मेरी पहली फिल्म में ही मेरा नाम था राजा और ये डायलॉग मेरा बड़ा फेमस हुआ था, तो इसीलिए मैंने कह दिया। या यूँ कह लीजिए, पास आपके दुनिया का हर सितारा हो, दूर आपसे गम का किनारा हो, जब भी कभी आपकी पलक झपके सामने वही हो जो दुनिया में आपको सबसे प्यारा हो।
दर्शकों से क्या कहना चाहेंगे?
मुझे प्यार देते रहिए, मेरी कोई त्रुटियां हो तो उसे माफ़ करिए। बेबाक इंसान हूँ, सच बोलता हूँ, सबसे प्यार करता हूँ। कोई भी एक्टर हूँ, चाहे भोजपुरी इंडस्ट्री के जितने भी हीरो हों, टेक्नीशियन हों, सबसे ये कहूँगा, खास करके प्रोड्यूसर से कहूँगा कि अच्छे डायरेक्टर्स को लीजिए, क्योंकि जब डायरेक्टर ही अच्छा नहीं होगा तो आपका सिनेमा कभी अच्छा नहीं होगा। और जितने भी हमारे भोजपुरी के हीरो हैं, सिंगर हैं, सबसे ये कहूँगा ऑटो ट्यून छोड़िए और बिना ऑटो ट्यून के गाना गाइए।
बजेगा फिर सर।
हाँ बजेगा, अच्छी चीज़ हमेशा। अभी तो कहा ना, एक बच्चा बिहार से उठकर जब वहाँ पहुँच गया तो वो ऑटो ट्यून में तो नहीं गाता है ना।
बिल्कुल सर, उनकी आवाज अगर आप सुन लेंगे ना सामने से, उनकी आवाज अगर आप सुन लोगे सामने से सर, तो मतलब मैं कहूँ नहीं,
मैंने क्या कहा, वो ऑटो ट्यून में तो नहीं गाता है ना। तो यही मैं समझाना चाहता हूँ, अगर इन लोगों ने भी ऑटो ट्यून में गाना छोड़ दिया ना तो ये भी वहाँ पहुँच जाएंगे। और अगर नहीं गा पाना है बिना ऑटो ट्यून के तो हारमोनिया उठा लीजिए, थोड़ा सा थोड़ा सा रियाज कर लीजिए, मेहनत कर लीजिए। वो रात को पैक मत मारिए, ठीक है। अरे अरे रियाज नहीं, बंद तो है ही, ये बेचारे नीतीश जी ने अच्छा काम किया है, बंद करवाया है, पर वो बंद करवाएं या चोरी छुपे पीछे से ले लेते होंगे तो उसका क्या करिएगा, ठीक है।
बिहार में बंद है फिर। चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद और आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा।
Thank you so much, thank you so much.
चलिए हमारे साथ manoj r pandey जी हैं, बखूबी आप जानते होंगे इनको, परिचय बताने की जरूरत नहीं है। बहुत सारी फिल्में इनकी भोजपुरी में आ चुकी है, सुपर डुपर हिट थी और आने वाली फिल्म भी अच्छी थी। एक बार मैं भी कहूंगी कि बहुत ही अच्छी फिल्म है जनता दरबार, एक बार जाइए और देखिए और फिर वाकई समझने का कोशिश करिए कि वाकई में एक्टर क्या होता है, वाकई में कहानी क्या होती है और क्या चीजें हैं जो हमें देखना चाहिए और प्रमोट करना चाहिए। कहीं ना कहीं जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी इन लोगों का है अच्छा करने का, उतना ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आपका भी है इन्हें सपोर्ट करने का, क्योंकि अच्छी चीज़ों को अगर आप सपोर्ट करेंगे तभी अच्छी चीज़ें सामने निखर कर आएगी। और हमारा बिहार यूपी का भोजपुरी का जो साख है, जो भिखारी ठाकुर ने, जो शारदा सिन्हा ने बनाया है, वो बच पाएगा। बाकी आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स खुला हुआ जरूर दीजिएगा। मिलते हैं अगली बार फिर से, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।